दोस्तों मोटोरोला लॉन्च करने वाला है अपने एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन को इंडिया में जल्दी Moto Edge 30 Ultra smartphone India में काफ़ी जल्दी ही लॉन्च होने वाला है। एंड ये पहला स्मार्टफोन होने वाला है इंडिया में जो कि 200 मेगापिक्सल के कैमरा के साथ में आने वाला है। एंड और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो मैं आपको इसी स्मार्टफोन के बारे में आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस स्मार्टफोन के लीक प्राइस, specifications and Indian launch date के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात कर रहे हैं इस स्मार्टफोन के डिज़ाइन की, तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है Moto Edge 30 Ultra smartphone. यहाँ पे आपको बैक साइड में टॉप लेफ्ट में कैमरा मॉड्यूल देखने के लिए मिलेगा, जिसमें कि आपको तीन कैमरा की हाउसिंग देखने के लिए मिलेगी, एलईडी फ्लैश देखने के लिए मिलेगी, मोटो की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी बैक साइड में। बात करें फ्रंट साइड की, तो यहाँ पे आपको सेंटर पंच होल के साथ में डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा, कर्व्ड डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलने वाला है एंड यहाँ पे आपको हल्की सी चिन देखने के लिए मिलेगी। तो ओवरऑल जो इस स्मार्टफोन का डिजाइन है काफी अच्छा होने वाला है। मेरे को डिजाइन काफी ज्यादा पसंद आया, आप लोगों को डिजाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। एंड ये स्मार्टफोन 8.4 mm थिक होगा एंड 198.5 ग्राम इस स्मार्टफोन का वेट होगा। तो 200 ग्राम से कम वेट है इस स्मार्टफोन का, तो हल्का स्मार्टफोन होने वाला है, पतला भी होने वाला है काफी, तो आपको एक स्टाइलिश सा स्मार्टफोन देखने के लिए मिल जाएगा। बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आपको ग्लास बैक देखने के लिए मिलेगी एंड पीछे की साइड में यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन देखने के लिए मिलेगा, एल्यूमिनियम का फ्रेम यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा एंड ये smartphone splash and dust resistant होने वाला है। तो ओवरऑल जो इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी है वो काफी तगड़ी होने वाली है, फ्लैगशिप लेवल की बिल्ड क्वालिटी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी। बात करें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली कर्व्ड ओलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी एंड यहाँ पे आपको 144 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट भी देखने के लिए मिलेगा, 1500 हर्ट्ज का यहाँ पे आपको इंस्टेंट टच सैम्पलिंग रेट देखने के लिए मिलेगा, 1250 निट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी, 10 बिट कलर के साथ में आएगा स्मार्टफोन, HDR 10 plus certified होगा स्मार्टफोन, 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो होगा, 393 PPI की पिक्सल डेंसिटी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी एंड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल इस स्मार्टफोन का जो डिस्प्ले है वो काफी ही तगड़ा होने वाला है, ओलेड का पैनल है, हाई रिफ्रेश रेट के साथ में आएगा, कंटेंट कंज्यूमिंग के लिए भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली, गोरिल्ला ग्लास प्रोडक्शन भी मिलने वाला है, तो डिस्प्ले के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें कैमरास की, तो यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा, जिसमें कि आपको 200 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने के लिए मिलेगा विद OIS support and ये सैमसंग का HP1 sensor होने वाला है। एंड जो ये कैमरा है मेन वाला वो काफ़ी तगड़ा देखने के लिए मिलेगा आपको एंड सेकेंडरी जो सेंसर होगा वो होगा 50 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and जो टर्शरी सेंसर है वो है 12 मेगापिक्सल का telephoto lens with 2x optical zoom. तो रियर साइड के जो कैमरास हैं वो तो काफ़ी तगड़े होने ही वाले हैं। बात करें सेल्फीज की, तो यहाँ पर आपको 60 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा सेंटर पंच होल के साथ में, तो सेल्फी कैमरा भी काफी अच्छा होने वाला है। ओवरऑल जो इस स्मार्टफोन के कैमराज हैं वो काफी तगड़े होने वाले हैं, कैमराज के ही कह सकते हैं कि पैसे लिए यहाँ पे मोटोरोला ने। बात करें परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 चिपसेट देखने के लिए मिलेगा, जो कि एक 5G चिपसेट है, 4 nm आर्किटेक्चर पर बना हुआ है, एड्रेनो के 730 GB के साथ में आता है, तो गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको काफी तगड़े निकाल कर देगा।
डे टू डे यूज में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, पावर एफिशिएंट होगा। ओवरऑल जो परफॉर्मेंस होने वाली है वो आपको काफ़ी तगड़ी इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे आपको eight G B slash twelve G B L P D D R five RAM देखने के लिए मिलेगी and one twenty eight G B slash two fifty six G B U F S three point one storage आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें बैटरी की तो यहाँ पे आपको 4500 mAh की बैटरी देखने के लिए मिल सकती है इंडियन वेरिएंट में, लेकिन जो चाइना में स्मार्टफोन लॉन्च होता उसमें 46 एंड 1000 mAh की बैटरी थी, तो अभी के लिए कंफर्म नहीं है बैटरी का साइज। लेकिन जो चार्जिंग स्पीड होने वाली है इस स्मार्टफोन में वो होने वाली है 125 वॉट की। जी हाँ दोस्तों, वायर्ड चार्जिंग यहाँ पे आपको 125 वॉट की देखने के लिए मिलेगी, जो कि आपके स्मार्टफोन को zero to fifty percent in just seven minute charge कर देगी एंड जीरो टू हंड्रेड परसेंट करने में 19 मिनट्स का टाइम लेगी। एंड यहाँ पे आपको 50 वाट की फास्ट वायरलेस चार्जिंग भी देखने के लिए मिलेगी। तो वायर्ड चार्जिंग फास्ट है, वायरलेस चार्जिंग फास्ट है, बैटरी साइज भी ठीक ठाक है। तो ओवरऑल जो आपको बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें मल्टीमीडिया की तो दोस्तों यहाँ पे आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेंगे। तो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस काफ़ी तगड़ा होने वाला आपका इस स्मार्टफोन में। मल्टीमीडिया के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करो ऑपरेटिंग सिस्टम की तो दोस्तों यहाँ पे आपको stock Android 12 out of the box इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पे आपको 5G का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा, डुअल 4G वोल्ट होगा, वाईफाई 6E होगा, ब्लूटूथ 5.2 होगा, जीपीएस का सपोर्ट होगा एंड दोस्तों एनएफसी का सपोर्ट भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पे आपको फेस अनलॉक के साथ में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिलेगा। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की तो यहाँ पे आपको USB type C charging port देखने के लिए मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा, वॉल्यूम रॉकर बटन होगा। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की तो दोस्तों स्मार्टफोन दो कलर वेरिएंट्स में आने वाला है, ब्लैक एंड व्हाइट कलर में। बात करें इस स्मार्टफोन के इंडियन प्राइस की तो दोस्तों लीक्स की माने तो इस स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट होगा वो आपको इंडिया में अराउंड 50 के यानी कि पचास हज़ार रुपये के आसपास के प्राइस में इस स्मार्टफोन का बेस वेरिएंट आपको इंडिया में देखने के लिए मिलेगा। एंड दोस्तों अगर स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पे इंडिया में लॉन्च होता है तो क्या आप लोग इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की इंडियन लॉन्च डेट की तो दोस्तों मोटोरोला ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि स्मार्टफोन एट्थ ऑफ सितंबर को इंडिया में लॉन्च होगा। जी हाँ दोस्तों, आठ सितंबर को स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने के लिए मिलेगा। यही थी कुछ बातें जो मैं आपको Moto Edge 30 Ultra smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।